नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, आग लगाने वालों को कहाँ खबर है, आग लगाने वालों को कहाँ खबर है, रुख हवाओं ने बदला तो खाक वो भी होंगे। नमस्कार प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir पे। और प्यारे बच्चों, आज का सेशन है वो इन हरियाणा GK के हमने न्यू क्वेश्चन का जो सीरीज स्टार्ट की हुई है, बच्चों को बड़ा पसंद आ रही है। और प्यारे बच्चों, आज भी आपको बहुत से क्वेश्चन नए देखने को मिलेंगे, जैसे सिखों की कोठी कहाँ पर थी, ठीक है, और आपसे जहाँ और अलग टाइप के हरियाणा में कोठियों से क्वेश्चन आते हैं, अलगपुरा भिवानी में किसकी कोठी थी, ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में देखने को मिलेंगे। और प्यारे बच्चों, जल्द ही ना सोमवार से हम है ना शाम को क्लासों वाला भी लाइव क्लास भी सोमवार से हम शुरू कर देंगे, तो वो भी टेंशन आप मत लेना, लाइव क्लास भी शुरू हो जाएगी। और आप सभी के लिए जो CET का ना रिकॉर्डेड कोर्स है ना, वो प्यारे बच्चों कुछ टाइम के लिए मात्र दो सौ उनचास रुपए का कर दिया गया है। सारे के सारे बाईस सब्जेक्ट रहेंगे। अब इसके बाद मेरे को आप मत कहना कि सर हमसे नहीं होगा। चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven पर आप कॉल करके ये ऑफर है ले सकते हो। दो सौ उनचास रुपये में सारे के सारे सब्जेक्ट रहेंगे। आप अच्छे अपने तैयारी, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो दो सौ उनचास में अपनी तैयारी बेहतर कर सकते हो। तो जय मां सरस्वती का नाम लेके आज के क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। ये क्वेश्चन एक एग्जाम में डायरेक्ट आया था, सिखों की हवेली कहां पर है? गुरुग्राम में है। सिखों की हवेली, सिखों की हवेली कहां पर रहेगी? तो सिखों की हवेली कहां पर रहेगी प्यारे बच्चों? गुरुग्राम में सिखों की क्या रहेगी? हवेली रहेगी। सिखों की हवेली कहां पर रहेगी? गुरुग्राम में रहेगी। और प्यारे बच्चों, अगर आए अंग्रेजों ने पंजाब पर कब अधिकार कर लिया था? तो अंग्रेजों ने पंजाब पर अठारह सौ अड़तालीस के आसपास अंग्रेजों ने पंजाब पर अधिकार कर लिया। एक यहाँ का राजा होता था प्यारे बच्चों, और महाराजा दलीप सिंह। कौन होता था? महाराजा दलीप सिंह। और इसने कहते हैं प्यारे बच्चों, कोहिनूर का हीरा था ना, सबसे अंत में इन्हीं के पास देखा गया और इन्होंने किसको गिफ्ट कर दिया? महारानी ये अंग्रेज या विक्टोरिया को गिफ्ट कर दिया। उसके बाद कोहिनूर का हीरा भारत नहीं आया था। तो सिखों की हवेली कहां पर रहेगी? गुरुग्राम में रहेगी। और बाग वाली कोठी, बाग वाली कोठी हरियाणा में कहां पर रहेगी? तो बाग वाली कोठी हरियाणा में ना, ये क्वेश्चन भी बन सकता है, ये भी गुरुग्राम में रहेगी। बाग वाली कोठी भी कहां पर रहेगी? गुरुग्राम। याद ना रहे, बाग है हम तभी लगाएंगे घर के आगे जब हमारे पास पैसा होगा। पैसा कब होगा? जब हमारे पास नौकरी होगी। और नौकरी दिलाने में सहायता कौन करेगा? हमारा गुरु। तो बाग वाली कोठी कहां पर रहेगी? गुरुग्राम। एक बार पूछा गया था प्यारे बच्चों, सबसे पुरानी हवेली, सबसे पुरानी हवेली हरियाणा की कहाँ पर है? तो सबसे पुरानी हवेली हरियाणा की फतेहाबाद में रहेगी। कहाँ पर रहेगी? फतेहाबाद में सबसे पुरानी हवेली रहेगी। और फतेहाबाद को ये भी क्वेश्चन आ सकता है, हवेलियों का शहर कहा जाता है। हवेलियों का शहर कौन सा रहेगा आपका? फतेहाबाद को किसका शहर कहा जाता है प्यारे बच्चों? हवेलियों का शहर कहा जाता है। और अगर आए राजा नाहर सिंह की हवेली या राजा नाहर सिंह की कोठी कहाँ पर रहेगी? तो ये फरीदाबाद में रहेगी राजा। लेकिन ये क्वेश्चन आएगा, राजा नाहर सिंह की हवेली या कोठी किसने बनवाई थी? बलराम जी ने बनवाई थी। ये क्वेश्चन बनवाने से आएगा कि इसकी कोठी बनवाने का काम किसने किया? बलराम जी ने बनवाई थी। एक बार आया था द्वारका की सेठ की कोठी झज्जर में रहेगी। द्वारका सेठ की कोठी, द्वारका सेठ की कोठी, द्वारका सेठ की कोठी कहाँ पर रहेगी? तो द्वारका सेठ की कोठी कहाँ पर रहेगी? तो ये झज्जर में रहेगी। जैसे प्रतापगढ़ फॉर्म पूछा गया था ना, HSSC ने पूछा था प्रतापगढ़ फार्म कहाँ पर रहेगा? तो प्रतापगढ़ फार्म भी HSSC ने कहाँ माना था? इसको झज्जर माना था। क्या माना था? झज्जर माना था। और हरियाणा की सबसे जो सुंदर झील है ना, भिंडावास झील, कौन सी झील है? प्राकृतिक दृष्टि से हरियाणा की ये क्या रहेगी? प्राकृतिक दृष्टि से हरियाणा की सबसे सुंदर झील रहेगी भिंडावास झील। ये भी कहाँ पर रहेगी? झज्जर में रहेगी। और प्यारे बच्चों ये रामसर वेटलैंड में ये मीठे पानी की क्या रहेगी? आर्द्र भूमि झील रहेगी भिंडावास। वन्य जीव अभ्यारण्य भी झज्जर में है और खप्परवास वन्य जीव अभ्यारण्य भी झज्जर में है। एक क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है, सबसे बड़ा मुगलकालीन स्मारक हरियाणा में कहाँ पर है? सबसे बड़ा मुगलकालीन स्मारक हरियाणा में, बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला, सबसे बड़ा मुगलकालीन स्मारक कहाँ पर है? सबसे बड़ा मुगल कालीन स्मारक हरियाणा में कहाँ पर है? तो सबसे बड़ा मुगल कालीन स्मारक है ना ये प्यारे बच्चों, ये किसके छत्ते को कहा जाता है? बीरबल के छत्ता को कहा जाता है। और बीरबल का छत्ता कहाँ पर रहेगा? नारनौल में रहेगा। ये सबसे बड़ा प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन बनेगा। ये तो क्वेश्चन आ गया हरियाणा पुलिस में, बीरबल का छत्ता कहाँ पर है? नारनौल महेंद्रगढ़ में। लेकिन ये क्वेश्चन बनेगा, ये सबसे बड़ा मुगल कालीन क्या रहेगा? स्मारक रहेगा। और बीरबल के छत्ते को क्या कहा जाता है? राय मुकुंद दास का छत्ता कहा जाता है। बीरबल के छत्ते को क्या कहा जाता है? राय मुकुंद दास का छत्ता। किसके छत्ते को कहा जाता है? बीरबल के छत्ते को कहा जाता है। कहां पर रहेगा ये? नारनौल महेंद्रगढ़ में रहेगा। और अगर प्यारे बच्चों बीरबल का रंग महल पूछ लेना, बीरबल का रंग महल कहां पर रहेगा? तो बीरबल का रंग महल है ना, ये बुढ़िया ग्राम में रहेगा। और बुढ़िया ग्राम आपका कहां पर रहेगा? यमुना नगर में रहेगा। कहां पर रहेगा? यमुना नगर में रहेगा। बीरबल के बचपन का नाम पूछे तो महेश दास था। और अकबर ने इन्हें किसकी उपाधि दी थी? कवि राज की क्या दी थी? उपाधि दी थी। और मुगलों की भारत में पहली मस्जिद पूछे ना, तो काबुली बाग मस्जिद रहेगी। काबुली बाग मस्जिद है ना, ये मुगलों की भारत में क्या रहेगी? पहली मस्जिद थी। बाबर ने 1526 में जब पानीपत का पहला युद्ध जीता तो उसकी खुशी में इसका क्या करवाया था? निर्माण करवाया था। एक क्वेश्चन ये आया आया था प्यारे बच्चों, गंगा राम की हवेली कहाँ पर रहेगी? अंबाला में। गंगा राम की हवेली, गंगा राम की हवेली कहाँ पर रहेगी? तो गंगा राम की हवेली है ना, ये अंबाला में रहेगी। कहाँ पर रहेगी? अंबाला में रहेगी। गंगा नदी में क्या बहते हुए आए? आम बहते हुए आए। तो गंगा राम की हवेली अंबाला में। और हेमू की कोठी पूछे ना, हेमू की कोठी कहाँ पर रहेगी? तो हेमू की कोठी रेवाड़ी में रहेगी। और हेमू को ना प्यारे बच्चों ये आ सकता है, इसे क्या कहा जा सकता है? हरियाणा का नेपोलियन कहा जा सकता है। हेमू को हम क्या कह सकते हैं? हरियाणा का नेपोलियन हम किसे कह सकते हैं? हेमू को कह सकते हैं, क्योंकि हेमू है ना पानीपत से पहले कभी है ना 21 लड़ाइयां लड़ा था और हेमू कभी हारा नहीं था। भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त, ईरान का नेपोलियन नादिर शाह और रियल में नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का राजा था, 1804 में बना। और नेपोलियन के जीवन का अंतिम युद्ध कौन सा था? वाटरलू का युद्ध नेपोलियन के जीवन का क्या माना गया था? अंतिम युद्ध माना गया था। एक क्वेश्चन आ सकता है, सेठ छज्जूराम की हवेली अलखपुरा भिवानी में। सेठ छज्जूराम की हवेली, सेठ छज्जू राम की हवेली कहाँ पर रहेगी? तो ये अलखपुरा भिवानी में रहेगी। कहाँ पर रहेगी? अलखपुरा भिवानी में सेठ छज्जूराम की क्या रहेगी? हवेली रहेगी। अलखपुरा भिवानी में सेठ छज्जूराम की हवेली रहेगी। लेकिन सेठ छज्जूराम ने अगर आए प्रेम कोठी, प्रेम कोठी कहाँ पर बनवा कर दी थी? तो प्रेम कोठी प्यारे बच्चों रोहतक में रहेगी। और ये कहते हैं सेठ छज्जूराम ने ना किसके लिए बनवा कर दी थी? सर छोटू राम के लिए बनवा कर दी थी। तो ये क्वेश्चन आ सकता है, ये प्रेम कोठी कहाँ पर है? रोहतक में है। और ये है ना दानवीर सेठ छज्जू राम ने ए, मतलब किसके लिए बनाई थी? सर छोटू राम के लिए बनाई थी। तो सर छोटू राम की चौसठ फुट ऊंची प्रतिमा का निर्माण किसने करवाया था? वो राम सुतार जी ने करवाया था। और राम सुतार जी का संबंध कहाँ से रहेगा? महाराष्ट्र से रहेगा। ये भी आगामी एग्जाम में प्यारे बच्चों क्वेश्चन आपको पक्का देखने को मिलेगा। मैं तो कहता हूँ कोई भी क्वेश्चन आए ना प्यारे बच्चों, इस कदर आपको याद करना है कि वहां से इन फ्यूचर भी कोई क्वेश्चन बने ना तो मेरे प्यारे बच्चों का वो गलत है नहीं होना चाहिए। मैं तो कहता हूँ जीके को ना थोड़ा सा अच्छे लेवल की जीके तैयार कर लो ताकि वहां से कोई क्वेश्चन आए तो आपका किसी भी हाल में गलत है नहीं होना चाहिए। एक बार प्यारे बच्चों आगामी एग्जाम में जो क्वेश्चन करवा रहा हूँ ना वो सारे के अरावली गोल्फ मैदान सबको पता है फरीदाबाद में, लेकिन बना कब था? 1966 में। अरावली गोल्फ मैदान कब बना था? 1966 में बना था। कौन सा मैदान रहेगा प्यारे बच्चों? अरावली गोल्फ मैदान, अरावली गोल्फ, गोल्फ मैदान कब बना था? तो प्यारे बच्चों हरियाणा गठन के टाइम में 1966 में अरावली गोल्फ मैदान बना था। बिल्कुल कहाँ पर है? फरीदाबाद में रहेगा। और ये प्यारे बच्चों क्वेश्चन आएगा, एक प्लेयर है अभिनव लोहान, अभिनव लोहान क्या खेलते हैं? वो गोल्फ खेलते हैं। और अभिनव लोहान का भी संबंध कहाँ से रहेगा? फरीदाबाद से रहेगा। एक एग्जाम में यादवेंद्र गार्डन या पिंजौर गार्डन 1967 में बना था। यादवेंद्र गार्डन या पिंजौर गार्डन कब बना? यादवेंद्र गार्डन या पिंजौर गार्डन कब बना था? प्यारे बच्चों यादवेंद्र गार्डन या पिंजौर गार्डन कब बना था? तो ये प्यारे बच्चों कब बना था? 1967 में बना था, ठीक है। इसी को क्या कहा जाता है? मुगल गार्डन के नाम से जाना जाता है, क्योंकि प्यारे बच्चों इसका नवाब निर्माण है ना एक मुगल ने करवाया था, नवाब फिदई खान कोका ने इसका क्या करवाया था? निर्माण करवाया। और नवाब फिदई खान कोका क्या थे? एक मुगल थे। तो प्यारे बच्चों इसी के लिए इसको किस गार्डन के नाम से हम जानते हैं? मुगल गार्डन के नाम से भी इसको जानते हैं। और एक बार ये क्वेश्चन पूछा गया था, आम मेला है ना किस महीने, यहाँ पर एक आम मेला लगता है, आमों का मेला, आमों का मेला लगता है। और ये क्वेश्चन आया था आम मेला किस महीने में लगता है? जुलाई महीने में यहाँ पर किसका मेला लगता है? आम मेला लगता है। अलग अलग भारत देश से ना आमों की क्या लाई जाती है, यहाँ पर क्वालिटियां लाई जाती है। तो आम मेला कहाँ पर लगेगा? इस मुगल गार्डन में लगेगा। आजकल प्यारे बच्चों टाइम भी पूछा जा सकता है किस महीने में लगता है, तो थोड़ा सा जुलाई के महीने में आम मेला लगता है। ये भी क्वेश्चन आगामी एग्जाम में बन सकता है। एक बार ना प्यारे बच्चों ये पूछा गया था, ये कर्ण झील वाला 1972 में, और बुलबुल, बुलबुल झील है कर्ण झील, कर्ण झील कब बनी थी? 1972 में बनी थी, ठीक है। और एक बुलबुल झील ये जींद में है, बुलबुल, बुलबुल झील ये भी 1972 में बनी थी। ये कहाँ पर रहेगी? कर्ण झील कहाँ पर रहेगी आपकी? करनाल में रहेगी। और कर्ण झील का एक बार दूसरा नाम पूछा गया था, इसे चक्रवर्ती झील के नाम से जाना जाता है। कर्ण झील को अन्य किस नाम से जाना जाएगा? चक्रवर्ती झील के नाम से जाना जाएगा। कहते हैं वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती ने इस झील को मतलब उद्घाटन किया था। बुलबुल झील कहाँ पर रहेगी आपकी? जींद में रहेगी। कल प्यारे बच्चों एक बीबीपुर गांव बताया था, करनाल में बोल दिया था गलती से, वो ठीक कर लेना। बीबीपुर गांव है ना, वो कहाँ पर रहेगा? जींद से रहेगा। और यहाँ के सरपंच कौन थे? सुनील जागलान ने एक पहल शुरू की थी, सेल्फी विद डॉटर, उसकी ना बहुत बड़े लेवल पर क्या हुई थी, चर्चा हुई थी। ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है। एक बार पूछा गया था प्यारे बच्चों, जो पेराकीट है पीपली कुरुक्षेत्र में, वो भी 1972 में बना था। पेराकीट, पेराकीट ये भी कहा, एक ब्लू जे, ब्लू जे जो समालखा पानीपत में है, समालखा पानीपत में रहेगा। और पेराकीट ये पीपली कुरुक्षेत्र में रहेगा। ये कब बना है? उन्नीस सौ बहत्तर। आजकल सन से भी प्यारे बच्चों क्वेश्चन आगामी एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। पेराकीट कब बना? उन्नीस सौ बहत्तर में बना। ब्लू जी कहाँ पर रहेगा? समालखा पानीपत में उन्नीस सौ बहत्तर में बना। और मैंने कहा था प्यारे बच्चों जो नेस्ले कंपनी थी ना, वो स्विट्जरलैंड की कंपनी थी, स्विट्जरलैंड की नेस्ले कंपनी होती थी। और उसकी पहली ब्रांच भारत में उन्नीस सौ बारह में आई, हरियाणा में उन्नीस सौ बानवे में आई थी। कहाँ पर आई थी? हरियाणा में समालखा पानीपत में नेस्ले की क्या आई थी? पहली ब्रांच हमारे हरियाणा में आई। और प्यारे बच्चों ये एक सबसे इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाएगा सोना नामक खनिज सबसे ज्यादा कहाँ पर पाया जाता है? तो सोना नामक खनिज है ना हमारे यहाँ सबसे ज्यादा है ना अंबाला में पाया जाता है। और अंबाला में किस एरिया में? जो नारायणगढ़ का एरिया है ना, यहाँ पर सोना नामक खनिज पाया जाता है। सोने का कलर कैसा होता है? पीला होता है। और प्यारे बच्चों और आम का भी कलर कैसा होता है? पीला होता है। और एक बार पूछा गया हरियाणा में ना क्वार्ट्ज है ना, ये पाया तो महेंद्रगढ़ में जाया जाता है, महेंद्रगढ़ में जाता है, लेकिन इसका कितना भंडार है हरियाणा में? एक लाख पैंसठ हजार टन, एक लाख पैंसठ हजार टन का यहाँ पर क्वार्ट्ज का हरियाणा में क्या रहेगा? भंडार रहेगा। कितना भंडार रहेगा क्वार्ट्ज का? एक लाख पैंसठ हजार टन का हमारे यहाँ क्या रहेगा? इसका भंडार रहेगा। किसका भंडार रहेगा? क्वार्ट्ज का कितना भंडार है हमारे यहाँ? एक लाख पैंसठ हजार टन का भंडार हमारे हरियाणा में रहेगा। ये भी क्वेश्चन आ सकता है आगामी एग्जाम में प्यारे बच्चों, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को पक्के मिलेंगे, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ से भी क्वेश्चन आता है, हरियाणा में ना जो खनिज है ना वो प्यारे बच्चों मतलब ज़्यादा लेवल पे नहीं पाया जाता, कम लेवल पर पाया जाता है। लेकिन आपसे पूछेगा लो अयस्क कहाँ पर पाया जाता है, तो लो अयस्क है ना हरियाणा में महेंद्रगढ़ में पाया जाता है। तांबा कहाँ पर पाया जाता है, ये भी हरियाणा में महेंद्रगढ़ में पाया जाता है। बजरी कहाँ पर पाई जाती है हरियाणा में? बजरी फरीदाबाद में पाई जाती है। चूना पूछा जाए हरियाणा में रोहतक में पाया जाता है। रवेदार चूना पूछे, रवेदार चूना कहाँ पर पाया जाता है, तो ये अंबाला में पाया जाता है। और प्यारे बच्चों विश्व के तीन देशों में हिलना दे पत्थर पाया जाता है। एक तो ब्राजील में पाया जाता है, एक अमेरिका में पाया जाता है और तीसरा भारत में पाया जाता है। भारत में चरखी दादरी के किस गांव में पाया जाता है, तो चरखी दादरी के प्यारे बच्चों कल्याणा गांव में हिलना पत्थर पाया जाता है। तो एशिया का एकमात्र ऐसा गांव है जिसमें हिलना पत्थर पाया जाता है। वैसे तो हरियाणा में खनिज नाम मात्र के है, लेकिन जो हरि खनिज हरियाणा में पाया जाता है वो कहीं नहीं पाया जाता। तो प्यारे बच्चों हिलना पत्थर है ना चरखी दादरी के कल्याणा गांव में पाया जाता है। इसे परकंपी पत्थर के नाम से जाना जाता है, मतलब ये हिलता रहता है या डांस करता रहता है, ठीक है। कौन सा पत्थर रहेगा आपका? हिलना पत्थर। ये चरखी दादरी के किस गांव में पाया जाता है? कल्याणा गांव में पाया जाता है। कौन सा पत्थर रहेगा आपका? हिलना पत्थर। चरखी दादरी के किस गांव में पाया जाता है? कल्याणा गांव में हिलना पत्थर पाया जाएगा। एक बार एग्जाम में क्वेश्चन आया था प्यारे बच्चों, गीता जयंती समारोह कुरुक्षेत्र में किस महीने में मनाया जाता है? तो गीता जयंती समारोह, गीता जयंती समारोह है ना, ये कुरुक्षेत्र में किस महीने में मनाया जाता है? तो ये प्यारे बच्चों नवंबर और दिसंबर महीने में, इन दो महीनों के अंदर है ना गीता जयंती समारोह मनाया जाता है। कहाँ पर? ज्योतिसर कुरुक्षेत्र में मनाया जाता है। वैसे तो राज्य में अलग-अलग जगह बनाया जाता है, लेकिन प्रॉपर ये कहाँ पर बनाया जाता है? एक बार मॉरिशस के साथ भी हमने ये किया था। एक एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था, आगामी एग्जाम में भी आ सकता है। कार्तिक सांस्कृतिक उत्सव नवंबर महीने में मनाया जाता है। कार्तिक संस्कृति उत्सव, संस्कृति उत्सव ये किस महीने में मनाया जाता है? ये नवंबर, नवंबर महीने में मनाया जाता है। किस महीने में मनाया जाता है? कार्तिक संस्कृति उत्सव हरियाणा में किस महीने में मनाया जाएगा? नवंबर के महीने में ये त्यौहार हरियाणा में मनाया जाता है। तो प्यारे बच्चों ऐसे कैसे क्वेश्चन आगामी एग्जाम में आपसे पक्के पूछे जाएंगे। एक बार ये पूछा गया था प्यारे बच्चों, हरियाणा पर्यटन दिवस और विश्व पर्यटन दिवस, विश्व पर्यटन दिवस तेईस सितंबर को है। विश्व पर्यटन दिवस कब होगा? सताईस सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस है। हरियाणा पर्यटन दिवस पूछे तो कब होगा? हरियाणा पर्यटन दिवस है एक सितंबर को। हरियाणा क्या होता है? पर्यटन दिवस होता है। तो हरियाणा पर्यटन दिवस कब होगा? एक सितंबर को हरियाणा पर्यटन दिवस होता है। ये भी आगामी एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ जाएगा। अभी वर्तमान में जो पर्यटन डिपार्टमेंट है ना, वो हमारे शिक्षा मंत्री जी के पास है, यानी कंवरपाल गुर्जर जी के पास कौन सा डिपार्टमेंट रहेगा? पर्यटन डिपार्टमेंट रहेगा। एक एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आगामी एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट है। शिल्प मेला जो करनाल में लगता है ना, शिल्प मेला कहाँ पर लगता है? करनाल में, वो अक्टूबर के महीने में लगता है। शिल्प मेला, शिल्प मेला कहाँ पर लगता है? ओएसिस में। ओएसिस पर्यटन स्थल आया था, ये करनाल में है। मतलब यहाँ पर कौन सा मेला लगता है? शिल्प मेला किस महीने में लगता है? तो नवंबर के महीने में ये शिल्प मेला प्यारे बच्चों जुलाई के महीने में आम मेला लगता है और लगभग फरवरी के महीने में ना फरीदाबाद में कौन सा मेला लगता है? सूरजकुंड का मेला। लेकिन इस बार प्यारे बच्चों ये मार्च से लेकर अप्रैल तक चला था, लेकिन वैसे फरवरी के महीने में लगता है। तो ऐसा भी क्वेश्चन आगामी एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। तो कोई भी क्वेश्चन आए ना, तो ये शिल्प मेला ओएसिस करनाल में ये अक्टूबर के महीने में लगता है, नवंबर नहीं प्यारे बच्चों, ये किस महीने में लगता है?
अक्टूबर कर लेना, गलती से बोला गया। शिल्प मेला ओएसिस करनाल में किस महीने में लगेगा? अक्टूबर के महीने में शिल्प मेले का आयोजन किया जाता है। ये प्यारे बच्चों वो सिलेक्टेड क्वेश्चन है जो आगामी एग्जाम में डेफिनेटली आपसे पूछे जाएंगे। एक बार ये क्वेश्चन आगामी एग्जाम में भी बन सकता है, ठीक है। ये जो आपका गोल्फ मैदान है ना, आपसे अरावली गोल्फ मैदान, ये प्यारे बच्चों पूछा गया था। ये गोल्फ मैदान नो होल वाला है, इस गोल्फ मैदान में कितने होल रहेंगे? नो होल रहेंगे। अरावली गोल्फ मैदान, ये गोल्फ मैदान है, इसमें कितने होल रहेंगे? नो होल रहेंगे। और ये किस, ये भी आ सकता है ये किस हाईवे पर है? एन एच टू पर रहेगा। और प्यारे बच्चों एन एच टू का दूसरा नाम क्या है? शेरशाह सूरी मार्ग रहेगा। अभी हाल ही के एग्जाम में पूछा गया था। तो एन एच वन का भी दूसरा नाम क्या रहेगा? ये भी एक एग्जाम में आया था, शेरशाह सूरी मार्ग रहेगा। अब इन दोनों के नाम बदल कर कर दिया गया है एन एच फोर्टी फोर। तो एन एच फोर्टी फोर का दूसरा नाम क्या रहेगा? शेरशाह सूरी मार्ग रहेगा। तो ये अरावली गोल्फ मैदान वो पूछेगा फरीदाबाद वाला, ये किस नेशनल हाईवे पर रहेगा? ये national highway N H forty four पर रहेगा। और प्यारे बच्चों कहते हैं एन एच वन और टू का निर्माण है ना, ये शेरशाह सूरी जो एन आपका GT road, Grand Trunk Road बनाया था ना कलकत्ता से पेशावर, उसी का ये पार्ट थे। और ये प्यारे बच्चों चंद्रगुप्त मौर्य ने सबसे पहले ये बनाने का काम किया था जीटी रोड का, लेकिन उस टाइम है ना नाम अलग होता था, उत्तरापथ नाम हुआ करता था। तो ये चीज़ें है ना आगामी एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट हो जाएगी। आज का लेक्चर प्यारे बच्चों आपको कैसा लगा हर बच्चा कमेंट करके जरूर बताइए। कल आपसे दोबारा रूबरू होंगे, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपनों का ख्याल रखिए और किसी भी हाल में एजुकेशन को बंद मत होने देना। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, लव you all.